नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। CTET EXAM 2022 आपका आने ही वाला है, नोटिस आपका आ चुका है, लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन यानी कि अभी तक फॉर्म नहीं आया है। इसके रिगार्डिंग मैं आपकी आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ। CTET की जो क्लासेस हैं हमें मैंने स्टार्ट कर दी हैं। अभी तक जो हमने क्लास करी है, अभी तक क्लास वन हमने स्टार्ट करी है और क्लास टू जो आपकी होगी वो आपकी कल होगी, ठीक है। तो काफ़ी सारे बच्चे कल ज्वाइन हुए थे क्लास वन में, तो और काफ़ी सारे बच्चों के ये भी डाउट थे कि सर CTET का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके एग्ज़ाम का पैटर्न बता दीजिएगा, क्या-क्या एलिजिबिलिटी रहती है और क्या Exam Pattern उसका रहता है। तो इस वीडियो में मैं आपके यही बात करूंगा कि क्या आपका Exam Pattern रहता है CTET 2022 का, जो कि आपका Exam Pattern आएगा, और क्या Eligibility Criteria यानी कि कौन-कौन ऐसे स्टूडेंट होंगे जो योग्य होंगे, योग्यता रखेंगे, उसमें पात्रता होंगे, यानी कि कौन-कौन उस एग्ज़ाम के लिए 2022 CTET के लिए एलिजिबल होगा। तो इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल की CTET को रिगार्डिंग आपके लिए बात करने वाला हूं। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। CTET से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपके बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। नोटिफिकेशन ऑन रखेंगे तो ईजिली आप उस वीडियो को एक्सेस कर पाएंगे और वो वीडियो आपकी बिल्कुल भी मिस नहीं होगी। तो चलिए जल्दी से फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं आपके Exam Pattern की और Eligibility Criteria की और सभी चीज़ें जो भी आपके CTET EXAM में रहती हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपके CTET के एग्ज़ाम को लेकर आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस की, है ना। तो आपके जो एग्जामिनेशन फॉर्म जो आप भरेंगे उसकी फ़ीस आपकी क्या-क्या रहने वाली है, इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। देखिए, अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं या फिर आप ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो आपकी पेपर वन और पेपर टू की जो फ़ीस रहती है वो आपकी एक हज़ार रुपये आपकी रहेगी, ठीक है। और अगर आप बोथ पेपर की फ़ीस एक साथ सबमिट करते हैं तो वो आपकी बारह सौ रुपये रहेगी ओनली, ठीक है। अगर आप एस सी एस टी या फिर डिफरेंट मतलब आपके वो कोई भी पी एच कैंडिडेट हैं तो आपकी जो फ़ीस रहेगी वो आपकी पाँच सौ रुपये रहेगी, यानी कि पेपर वन की भी पाँच सौ और पेपर टू की भी पाँच सौ, ठीक है। और अगर आप दोनों पेपर की फ़ीस एक साथ फ़ी मतलब सबमिट करते हैं तो आपकी बोथ पेपर की जो फ़ीस रहेगी वो आपकी छः सौ रुपये आपकी जाएगी, ठीक है। तो इसको समझने के लिए देखो ये ध्यान रखना, मान लीजिए अगर आप जनरल कैटेगरी स्टूडेंट हैं, मान लीजिए कि आप पेपर वन और पेपर टू, ठीक है, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने पेपर वन क्वालिफाई किया हुआ होगा, ठीक है, समझाने के लिए बता रहा हूँ। मान लीजिए आपने पेपर वन क्वालिफाई किया हुआ है और आपको पेपर टू सिर्फ क्वालिफाई करना है, तो आप पेपर टू के लिए फॉर्म भरेंगे तो तब क्या होगा, जब आप ओनली पेपर टू के लिए फ़ीस सबमिट करेंगे तब भी आपकी एक हज़ार रुपये ही जाएगी अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, ठीक है। मान लीजिए अगर आपने पेपर टू क्वालिफाई किया है और आप पेपर वन के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म मतलब ये CTET का फॉर्म भर रहे हैं तब भी आपकी एक हज़ार फीस आपकी लगने वाली है। तो कहानी का कहने का मतलब ये है कि इस वाली में अगर आप कोई भी पे, कोई भी ओनली एक पेपर अगर आप उसकी फ़ीस सबमिट करते हैं तो पेपर वन की भी यहाँ पर एक हज़ार रुपये जाएगी और पेपर टू की भी यहाँ पर एक हज़ार रुपये जाएगी, यानी कि टोटल आपके यहाँ पर दो हज़ार रुपये ऐसे जाएगी, है ना, अगर आप अलग अलग सबमिट करेंगे फॉर्म। लेकिन अगर आप एक ही फॉर्म भर के बोथ पेपर पर सिलेक्ट करके, जो बोथ पेपर वाला आपका ऑप्शन आता है वहाँ पर उसको सिलेक्ट करके और तब फीस सबमिट करते हैं तो आपकी बस टोटल बारह सौ रुपये लगेगी, है ना। ऐसे ही एस सी एस टी के जो स्टूडेंट है वो बोथ पेपर पर क्लिक करके फीस सबमिट करते हैं तो उनकी छः सौ रुपये लगेगी। बाकी अगर अलग अलग करेंगे तो आपकी पाँच पाँच सौ रुपये, ऐसे एक हज़ार रुपये ज़्यादा फीस आपकी लग जाएगी, ठीक है। फीस आप कैसे सबमिट कर सकते हैं? ई चालान के द्वारा ऑनलाइन पेमेंट आप कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है केनरा बैंक की हो, कोई भी आपकी नेट बैंकिंग, स्टेट बैंक की या कोई भी अदर बैंकिंग की आपकी नेट बैंकिंग अगर आपके पास है, यूपीआई से आप या नेट बैंकिंग से आप अपनी फ़ीस सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर ओनली केनरा बैंक लिखा है लेकिन ऐसा नहीं होता है, ठीक है। किसी भी बैंक से आप अपनी ऑनलाइन फ़ीस सबमिट करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई आपकी पूरी फ़ीस की बात, इसमें मुझे लगता है कि आपको अब कोई डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट डिटेल की बात करते हैं। जो नेक्स्ट डिटेल है आपकी schedule and mode of examination, यानी कि इस देखो मैं इसे क्यों लाया हूँ, ये जो आपका नोटिफिकेशन है आपका 2021 का है, इसको भूल जाइएगा, 2021 का ये आपका नोटिफिकेशन है, ठीक है। ये मैंने आपको इसलिए दिखाया कि सीबीटी यानी कि जो आपका CTET का एग्ज़ाम होगा वो आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है ना, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो आपका ऑनलाइन होगा, ठीक है, वो आपका ऑनलाइन होगा। CTET 2020 से मतलब 2021 से पहले यानी कि 2020 में CTET क्या था आपका ऑफलाइन होता था, ठीक है। CTET आपका 2020 तक आपका ऑफलाइन होता था और जब 2020 तक होता था तो साल में आपका दो बार होता था, ठीक है। 2021 में पहली बार आपका CTET ऑनलाइन हुआ है और ऑनलाइन जब से हुआ है ये साल में सिर्फ एक ही बार हो रहा है, जिससे कि स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा लॉस झेलना पड़ रहा है ना, घाटा झेलना पड़ रहा है यहाँ पर, क्योंकि पहले साल में दो बार CTET हो जाता था, छः महीने में एक बार जब ऑफलाइन होता था, लेकिन 2021 में पहली बार ऑनलाइन हुआ है और साल में एक बार हुआ। तो अब सीधी सी बात है जो अब 2022 में आपका CTET होगा फिर से वो आपका सीबीटी होगा, यानी कि ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होगा और ये साल में फिर एक बार होने लगा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मतलब बिजी रहता है शेड्यूल सीबीएसई वालों का, ठीक है। बात करते हैं आपके फ़ोटोज़ वगैरह हैं, जेपीजी फॉर्मेट में आप अपने फ़ोटोज़ वगैरह अपने लगाएंगे फॉर्म में, है ना। तो यहाँ पे बात थी आपकी ऑनलाइन एग्जाम की, तो जो आपका 2022 का ऑनलाइन CTET एग्जाम होगा वो आपका ऑनलाइन होगा, ठीक है। अब सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात एलिजिबिलिटी है ना, Eligibility Criteria सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न बच्चे को यही रहता है कि क्या सर मैं CTET के लिए एलिजिबल हूँ, योग्य हूँ। देखो सबसे बड़ी बात ध्यान से सुनना, ये जो कहानी लिखी है इतनी बड़ी रामायण मैं आपको नहीं समझाने वाला हूँ, बिल्कुल सिंपल बेसिक लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊंगा कि कौन बच्चा एलिजिबल होगा, कौन योग्य CTET के लिए होता है, ठीक हो। देखो BEd 2nd ईयर वाले बच्चे हैं, BEd 2nd ईयर वाले बच्चे, इनके लिए तो कोई डाउट नहीं है, ये तो आपके एलिजिबल ही रहते हैं, ठीक है। बीएड जिसने बीएड कंप्लीट कर ली वो और BEd 2nd ईयर वाला, ये तो 100% आपके एलिजिबल रहते हैं। डाउट जो बनता है वो डाउट रहता है सिर्फ BEd 1st ईयर वाले को। डाउट जो रहता है वो रहता है BEd 1st ईयर वाले को कि क्या मैं CTET के लिए एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ। तो इसी पे ही बात करते हैं। देखिए कैसे आप CTET के लिए एलिजिबल होते हैं और कैसे नहीं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो कुछ यूनिवर्सिटी होती हैं, मतलब आप जिस जहाँ से बीएड कर रहे हैं, जिस कॉलेज से बीएड कर रहे हैं, तो जो आपकी यूनिवर्सिटी होती है वो आपके बीएड के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है, ठीक है। बीएड के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती हैं आपकी यूनिवर्सिटियाँ, कौन सी, BEd 1st year के, है ना। मान लो आपकी कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो आपके बीएड के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती हैं और कुछ करवाती हैं आपकी सेमेस्टर वाइज, है ना। कुछ यूनिवर्सिटी, कुछ यूनिवर्सिटी जो होती हैं वो सेमेस्टर वाइज आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती हैं बीएड के, है ना, BEd 1st year second year के, है ना। और कुछ यूनिवर्सिटी होती हैं जो आपके बीएड के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती हैं ईयरली बेस पर, है ना, ईयरली बेस पर, है ना। तो इसी पे ही आप एलिजिबल होंगे। देखो CTET क्या कहता है, यानी कि सीबीएसई और CTET जो एक ही बात है, क्या कहता है कि एलिजिबल कौन होगा। देखो अगर आपकी यूनिवर्सिटी में सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम हो रहे हैं, अगर आपकी यूनिवर्सिटी में बीएड के सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो CTET ये कहता है कि कम से कम, कि कम से कम एक सेमेस्टर, कम से कम एक सेमेस्टर क्वालिफाई किया हुआ हो बीएड के स्टूडेंट ने, यानी कि BEd 1st year के स्टूडेंट ने कम से कम एक सेमेस्टर क्वालिफाई किया हुआ हो, कम से कम उसका एक सेमेस्टर का रिजल्ट, एक सेमेस्टर का रिजल्ट उसके पास हो, ठीक है। ये कहता है CTET, है ना, Eligibility के मामले में। Eligibility के मामले में ध्यान से सुनो, Eligibility के मामले में CTET क्या कहता है कि अगर आपकी यूनिवर्सिटी सेमेस्टर वाइज एग्जाम करवा रही है तो कम से कम आपका एक सेमेस्टर क्वालिफाई हो, यानी कि एक सेमेस्टर का रिजल्ट आपके पास हो। यानी कि सीधी सीधी बात है कि आपने छः महीने, सीधी सीधी सी बात क्या है कि आपने बीएड में सिक्स मंथ, है ना, आपने बीएड में सिक्स मंथ मतलब अपने कंप्लीट कर चुके हो, है ना, सिक्स मंथ आपने, आपने सिक्स मंथ आपने कंप्लीट किए हुए हों BEd 1st year में। कहने की बात ये है, क्योंकि ये तो होगी सेमेस्टर वालों की बात। और कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी होती हैं जहाँ पर ईयरली एग्ज़ाम किया, ईयरली एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी होती है जहाँ पर ईयरली एग्ज़ाम होते हैं, जैसे कि सीसीएस यूनिवर्सिटी आपकी, है ना, एमजेपी यूनिवर्सिटी, यहाँ पे भी ईयरली एग्जाम होते हैं, एमएसयू यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पे तीनों यूनिवर्सिटी में, क्योंकि मेरे चैनल पे जो अधिकतर बच्चे हैं वो इन तीनों यूनिवर्सिटी के ही हैं, और इन तीनों यूनिवर्सिटी में जो एग्ज़ाम होते हैं BEd 1st year के, सेकंड ईयर के, वो ईयरली बेस पर होते हैं, यानी कि साल में सिर्फ एक बार ही एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। और जो इस यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं उनके ईयरली एग्ज़ाम होते हैं, तो सीधी सी बात है वो अपना BEd 1st year का एग्ज़ाम दे चुके हैं। और सीधी सी बात बताऊँ तो वो सिक्स मंथ से ज़्यादा, है ना, वो सिक्स मंथ से ज़्यादा अपने बीएड में, BEd 1st year में अपना पीरियड, मतलब सिक्स मंथ का पीरियड अपना पूरा कर चुके हैं, यानी कि सिक्स मंथ से ज़्यादा उन्हें हो गए, क्योंकि उनके अभी एग्जाम रिसेंटली खत्म हुए हैं एस यूनिवर्सिटी वालों के, और एमजेपी वालों के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो सीधी सी बात है सिक्स मंथ से ज़्यादा ये कंप्लीट अपना कर चुके हैं पीरियड ऑफ, ऑफ टाइम, ठीक है। तो ये सीधी सी बात है BEd 1st year के बच्चे। अब ध्यान से सुनिएगा, सीसीएस यूनिवर्सिटी वाले वो बच्चे जिनके अभी रिसेंटली एग्जाम फिनिश हुए हैं BEd 1st year के, वो हंड्रेड परसेंट एलिजिबल हैं CTET के लिए दो हज़ार बाईस के लिए, ठीक है। एमजेपी के बच्चे, एमजेपी के बच्चे जो BEd 1st year के हैं वो भी हंड्रेड परसेंट एलिजिबल हैं जिनके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं, सिर्फ वो वाले, है ना, जिनके एग्ज़ाम अभी रिसेंटली स्टार्ट होंगे BEd 1st year के, वो हंड्रेड परसेंट एलिजिबल है, ठीक है। एमएसयू के बच्चे जिनके एग्ज़ाम भी फिनिश हुए हैं तो वो भी हंड्रेड परसेंट एलिजिबल हैं, क्योंकि आप सिक्स मंथ से ज़्यादा पीरियड ऑफ टाइम बीएड का कंप्लीट कर चुके हो तो आप आराम से एलिजिबल हो। लेकिन ये बात UPTET में नहीं होती, ठीक है, ये बात UPTET में लागू नहीं होती। UPTET में कौन एलिजिबल होता है मैं देखो क्लियर कर रहा हूँ अभी इसी वीडियो में। UPTET में वो बच्चा एलिजिबल होता है BEd 1st ईयर का जिसके पास BEd 1st ईयर का प्रॉपर रिजल्ट हो, जिसके पास BEd 1st ईयर का प्रॉपर रिजल्ट हो उसी को ही UPTET में एलिजिबल माना जाता है। क्योंकि UPTET में जब आप एग्ज़ाम में एंट्री करते हैं, UPTET में जब आप एग्ज़ाम के टाइम पर एंट्री करते हैं तो वहाँ पर एंट्री के टाइम पे आपको आपका रिज़ल्ट आपको दिखाना पड़ता है। वो भी मान लो अगर मार्कशीट नहीं है तो आप प्रिंट आउट भी दिखा सकते हैं, नेट वाला प्रिंट आउट जो आपका रिजल्ट का आता है उसको दिखाकर आपके एग्ज़ाम में एंट्री होती है। तो यहाँ पर UPTET में आपके पास प्रॉपर आपके पास रिजल्ट, भले ही वो नेट वाला हो वो भी चल जाएगा, वो चल जाता है, वो आपके पास होना चाहिए। लेकिन CTET में ऐसा नहीं है। CTET में आपने यानी कि सिक्स मंथ, CTET में आपने अगर सिक्स मंथ कंप्लीट किए हुए हैं, यानी कि एक सेमेस्टर आपने कंप्लीट किया हुआ है, तब आप CTET के लिए एलिजिबल होते हैं BEd 1st ईयर वाले, ठीक है। अब मुझे लगता है कि आपको कोई डाउट इसमें नहीं रहा। तो और यहाँ जहाँ पर ईयरली एग्ज़ाम होते हैं तो वो तो बच्चे एलिजिबल ही होंगे इस बार CTET के लिए, ठीक है। लेकिन अब ध्यान रखना, जो अभी UP B.Ed entrance exam देकर आए हैं, जो अभी UP B.Ed entrance exam देकर आए हैं बच्चे आएंगे और उनका एडमिशन हो जाएगा, और मान लीजिए वो सितंबर तक उनके एडमिशन अगर हो जाते हैं, ठीक है, मान लेते हैं सितंबर और अक्टूबर तक उनके एडमिशन हो जाते हैं, तो अब ध्यान दो कि क्या ये सिक्स मंथ कंप्लीट कर लेंगे जब तक आपका CTET का एग्ज़ाम आएगा, है ना। क्योंकि नवंबर और दिसंबर में आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा CTET का, ठीक है, नवंबर और दिसंबर में आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। और मान लीजिए ये UP B.Ed entrance exam बच्चे देखे जो अभी मतलब एडमिशन लेंगे, तो देखो आप सितंबर से नवंबर तक सिक्स मंथ नहीं होते हैं, सिक्स मंथ कंप्लीट नहीं होते हैं। तो सीधी सी बात है जो अभी एडमिशन लेंगे रिसेंटली में बीएड में वो एलिजिबल नहीं होंगे क्योंकि उनके सिक्स मंथ कंप्लीट नहीं होंगे। तो यही कारण होता है कि जो रिसेंटली देखो दो बच्चे हैं, एक BEd 1st ईयर का वो बच्चा है जो अभी बीएड का एग्ज़ाम दिया है, और एक BEd 1st ईयर का वो बच्चा है जो एडमिशन लेके आया है एंट्रेंस वाला, है ना। तो ये दो बच्चे हैं, तो डिफरेंस यही है, जो बच्चा भी एडमिशन लेके आया है एंट्रेंस के थ्रू उसके सिक्स मंथ अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं, इसलिए वो एलिजिबल नहीं हो सकता। लेकिन ये BEd 1st ईयर वाला ये क्यों एलिजिबल हो गया, क्योंकि इसके सिक्स मंथ से ज़्यादा ये कंप्लीट कर चुका है BEd 1st ईयर में, इसलिए ये एलिजिबल है CTET के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो यही डिफरेंस रहता है, ये सबसे बड़ा डिफरेंस है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन UPTET में ऐसा नहीं है, UPTET में सिर्फ वही एलिजिबल होंगे जिनके पास BEd 1st ईयर का रिजल्ट होगा, भले वो नेट वाला क्यों ना हो, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो यही आपकी Eligibility Criteria आपका CTET में रहता है। तो चलिए बात करते हैं हम नेक्स्ट अपडेट की। नेक्स्ट अपडेट जो आपकी है वो है structure and content of CTET, यानी कि CTET का जो एग्जाम है उसका स्ट्रक्चर और आपका कंटेंट क्या रहता है, ठीक है। All question in CTET will be multiple choice, यानी कि जो क्वेश्चंस होंगे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, मल्टीपल चॉइस वाले आपके क्वेश्चन उसमें रहते हैं, सब्जेक्टिव टाइप आपका एग्जाम नहीं होगा, ठीक है।
विद फोर अल्टरनेटिव, यानी कि उसके जो ऑप्शन होंगे चार ऑप्शन आपके एक क्वेश्चन के आपको मिलने वाले हैं, out of which one answer will be most appropriate, यानी कि उन चार ऑप्शन में से एक कोई भी ऑप्शन मोस्ट अप्रोप्रिएट होगा, यानी कि बिल्कुल सही होगा और वही आपको फाइंड करना है, ठीक है। Each carrying one marks and there will be no negative marking, यानी कि हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स रखता है, यानी कि हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और कोई भी नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होगी, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना जो भी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और कोई भी आपकी नेगेटिव मार्किंग इस पेपर में नहीं होती है, यानी कि कोई भी माइनस मार्किंग आपकी नहीं होगी। अगर आप गलत भी कर देते हैं तो आपका नंबर नहीं काटा जाएगा, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी आपके लिए बात थी इसमें कि नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं रहती है, ठीक है। अब बात करते हैं there will be two papers of CTET, यानी कि CTET के आपके दो पेपर होते हैं, ठीक है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन जो होता है आपका, वो आपका क्लास वन से लेके क्लास फिफ्थ तक के टीचर जो आप बनते हैं, ठीक है, क्लास वन से लेके क्लास फिफ्थ तक के टीचर जो बनते हैं उनके लिए होता है पेपर वन, और इनको हम बोलते हैं प्राइमरी के टीचर, है ना, इनको हम प्राइमरी के टीचर बोलते हैं जो क्लास फर्स्ट से लेके क्लास फिफ्थ को पढ़ाते हैं, ठीक है। और पेपर टू जो होता है वो क्लास सिक्स से लेके क्लास एट्थ तक के टीचर होते हैं और इनको हम बोलते हैं जूनियर के टीचर, है ना, जूनियर के टीचर इनको बोला जाता है, जो कि क्लास सिक्स से लेके क्लास एट तक पढ़ाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपकी रहती है, दो पेपर आपके होते हैं, पेपर वन और पेपर टू, ठीक है। अब एक बात और को ध्यान दीजिएगा, पेपर वन के लिए कौन एलिजिबल होगा और पेपर टू के लिए कौन एलिजिबल होगा, ये बात ध्यान रखने वाली बात है। पेपर वन के लिए देखो जो एलिजिबल होता है वो होता है आपका बीटीसी वाला, बीटीसी वाला पेपर वन के लिए एलिजिबल होता है, ठीक है। ये डीएलएड वाले, डीएलएड वाले भी ये आपके पेपर वन के लिए एलिजिबल होते हैं और बीएड वाला आपके पेपर वन के लिए एलिजिबल होता है, ठीक है। पेपर टू के लिए कौन एलिजिबल होगा? पेपर टू के लिए ओनली बीएड वाला आपका एलिजिबल आपका होता है स्टूडेंट, ठीक है। तो सीधी सी बात है, पेपर वन के लिए बीटीसी वाला, डीएलएड वाला और बीएड वाला होता है। ओनली पेपर टू के लिए सिर्फ बीएड वाला आपके एलिजिबल होते हैं। इनके बीएड वाला स्टूडेंट आपका दोनों पेपर के लिए आपका एलिजिबल आपका रहता है, ठीक है। तो ये आपकी समझने वाली इसमें बात थी। आगे बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट जो आपका है आपका स्ट्रक्चर है, यानी कि पेपर का, पेपर में कौन-कौन से सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपके कितने कितने नंबर के आपके पूछे जाते हैं और क्या टाइमिंग आपकी रहती है। तो चलिए बात करते हैं आपके पेपर वन की। पेपर वन जो आपका, आपका था कि क्लास एक से लेकर क्लास फिफ्थ तक के आपके टीचर इसमें आप बनते हैं अगर आप पेपर वन क्वालिफाई कर जाते हैं, ठीक है। आपका जो ये पेपर रहता है ये आपका ढाई घंटे का आपका पेपर रहता है, ढाई घंटे का सिर्फ आपका ये पेपर आपका रहेगा पेपर वन। फर्स्ट सेक्शन जो आपका होगा वो चाइल्ड डेवलपमेंट का होगा, यानी कि बाल विकास का होगा, जिसमें आपके तीन क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे और तीस नंबर का आपका ये होगा, यानी कि एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का इसमें रहने वाला है। लैंग्वेज, दो लैंग्वेज आपके पेपर में आपको देखने को मिलेंगी और वो लैंग्वेज कौन सी होंगी, वो लैंग्वेज इनमें से कोई भी दो लैंग्वेज आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यानी कि आप जब फॉर्म भरेंगे तो उस फॉर्म में इन लैंग्वेज में से कोई भी दो लैंग्वेज आप सेलेक्ट करेंगे और वही आपके पेपर में आएगी और ये दोनों लैंग्वेज आपकी कंपलसरी होंगी, यानी कि आपको ये करनी पड़ेगी, ठीक है। लैंग्वेज के भी आपके तीस क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेंगे और तीस नंबर के आपके होंगे, यानी कि एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा।
नेक्स्ट सेक्शन की जो बात करते हैं वो आपका मैथ मैथमेटिक्स का होगा, यानी कि मैथ्स के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और तीस क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और एक नंबर का एक क्वेश्चन आपका इसमें भी रहने वाला है। लास्ट सेक्शन जो आपका रहेगा वो ईवीएस का रहेगा, यानी कि इन्वायरमेंटल स्टडी का आपका रहेगा। तीस क्वेश्चन आपको यहाँ पर इसको देखने को मिलेंगे और तीस नंबर का आपका ये आपका रहता है। तो टोटल जो आपका पेपर बनता है वो आपका डेढ़ सौ क्वेश्चन का बनता है और डेढ़ सौ मार्क्स का आपका ये पेपर आपका रहता है, ठीक है। अब ध्यान देने वाली बात है लैंग्वेज की, है ना। कंपलसरी दो लैंग्वेज आपको यहाँ पर लेनी पड़ती है। मान लीजिए आपको इंग्लिश आती है और आपको हिंदी आती है तो आप ले लेंगे हिंदी और इंग्लिश, है ना। और कोई बच्चा मान लीजिए साउथ से है, है ना, तो उसको क्या आएगा, उसको हिंदी तो नहीं आएगी, उसको आएगी इंग्लिश और उसको आएगी तमिल, है ना। हम ये मान के चलते तो वो क्या करेगा, एक लैंग्वेज आपने इंग्लिश ले लेगा, एक लैंग्वेज आपने वो तमिल ले लेगा, है ना। ऐसे कोई भी पंजाबी है तो पंजाबी ले सकता है और हिंदी या जो भी आती है, कोई भी दो लैंग्वेज आप इनमें से ले लेंगे जो भी आपको अच्छी आती है, ठीक है। ये तो ये तो रही लैंग्वेज की बात। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया कि आपका पेपर वन में आपका क्या रहता है, जो कि प्राइमरी के लिए रहता है। अब बात करते हैं पेपर टू की, जो कि आपका क्लास सिक्स से लेके एट्थ तक रहेगा। क्लास सिक्स से लेके एट्थ तक रहेगा। इसकी जो टाइमिंग रहेगी वो भी आपकी ढाई घंटे की इसकी टाइमिंग आपकी रहती है, आप देख सकते हैं। पेपर में जो फर्स्ट सेक्शन आता है वो आपका बाल विकास का आता है, यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी का आता है, जिसका आपके तीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं और तीस मार्क्स का यानी कि एक नंबर का आपका एक क्वेश्चन आपका रहता है। लैंग्वेज सेक्शन, लैंग्वेज भी इसमें आपकी दो रहेंगी, दोनों लैंग्वेज आपकी कंपलसरी रहेंगी। लैंग्वेज कौन सी, वही सारी की सारी लैंग्वेज, उनमें से कोई भी आप दो लैंग्वेज चूज़ कर लेंगे, उन दोनों लैंग्वेज के आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। तीस तीस क्वेश्चन आपको इसमें से देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं आपके नेक्स्ट सेक्शन की, इसमें ईवीएस नहीं आता है, ठीक है। पेपर टू में आपका ईवीएस के यानी कि इन्वायरमेंटल स्टडी के आपके क्वेश्चन आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो उसकी जगह आपका क्या आता है, उसकी जगह आपका मैथमेटिक्स, अगर आप मैथ्स के स्टूडेंट हैं यानी कि आपने बीएससी वगैरह की हुई है तो आपके पास मैथ और साइंस के क्वेश्चन आएंगे, जो कि सिक्सटी क्वेश्चन होंगे, जिसमें थर्टी आपके मैथ के होंगे, थर्टी आपके साइंस के होंगे, ठीक है। अगर सोशल स्टडी वाले जो हैं आपके सोशल स्टडी और सोशल साइंस के आपके क्वेश्चन सिक्सटी होंगे, यानी कि इसके भी तीस तीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। टोटल क्वेश्चन इसके भी आपके डेढ़ सौ रहते हैं और डेढ़ सौ नंबर का ही आपका ये सेकंड पेपर आपका रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको क्वालिफाई करके यहाँ पर आप फिर आगे जो जूनियर की आपकी वैकेंसी आएगी वहाँ पर आप उसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम होता है, इसमें आपकी नौकरी वोकरी नहीं लगती है, ये चीज़ ध्यान रखना, सिर्फ आपका ये क्वालिफाइंग नेचर का आपका एग्जाम रहता है। अब बात करते हैं आपके language of the question paper, यानी कि जो आपका जो क्वेश्चन पेपर में आपके क्वेश्चन की लैंग्वेज होगी वो आपका दोनों लैंग्वेज में आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको इंग्लिश में आपका क्वेश्चन आपको लिखा हुआ मिलेगा और वही क्वेश्चन आपको यहाँ पर हिंदी में आपका देखने को आपको मिलेगा, है ना। तो ऐसा नहीं है कि एक ही लैंग्वेज में मिलेगा, यानी कि बाइलिंगुअल आपका ये पूरा पेपर आपका रहता है। नेक्स्ट अपडेट की बात करते हैं, qualifying marks and awarded of CTET certificate, है ना। तो जो आपका CTET सर्टिफिकेट आएगा वो आपका यहाँ पर देखना कि क्वालिफाइंग मार्क्स है ना, क्वालिफाइंग मार्क्स आपके CTET के लिए कितने रहते हैं, सिक्सटी परसेंट है ना। सिक्सटी परसेंट अगर आप पेपर में पा जाते हैं तो आप उसमें पास माने जाएंगे, यानी कि आप उसमें क्वालिफाई आप माने जाते हैं, ठीक है। सिक्सटी परसेंट कितना होता है, यानी कि डेढ़ सौ का अगर मैं सिक्सटी परसेंट करता हूँ तो ये आपका नब्बे नंबर आपका निकल के आता है, यानी कि अगर आपके डेढ़ सौ में से नब्बे नंबर आ जाते हैं तो आप क्वालिफाई कर जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, देखो जो CTET कहता है वो यही कहता है कि सिक्सटी परसेंट आपके होने चाहिए। उसको मतलब नहीं है कि आप जनरल हैं या आप ओबीसी हैं या आप एससी हैं या फिर आप एसटी हैं, उसको ये मतलब नहीं है, वो इससे ये मतलब नहीं रखता। उसको ये मतलब है कि बस आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, चाहे आप कोई भी स्टूडेंट है ना, तो आप उसकी तरफ से माने जाते हैं पास। लेकिन, लेकिन क्या होता है यहाँ पर देखो दो गाइडलाइन है।
दो गाइडलाइन यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं, वो ये हैं, मैं इसको भी आपको क्लियर करता हूँ। देखो यहाँ पर ये माना जाता है, मान लीजिए आप एस सी एस टी या ओ बी सी स्टूडेंट हैं, ठीक है, और आपके 60% मार्क्स नहीं हैं, यानी कि आपके 69% या कुछ भी है ना, 68 मतलब सॉरी 60 मतलब 59 या 58% आपके मार्क्स हैं, तो यहाँ पर क्या होगा कि school management, government, local bodies, government aided and unaided many consider giving a concession to a person belonging S S T and OBC differently abled person etcetera in accordance with their extant reservation policy. यानी कि ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि देखो 60% अगर आपके मार्क्स नहीं हैं, जो भी रिजर्वेशन कैंडिडेट हैं, है ना, रिजर्वेशन जो कैंडिडेट है, लेकिन अगर वैकेंसीज आती हैं, मान लीजिए ये कहने का मतलब ये कह रहा है कि मान लीजिए अगर के वी एस की वैकेंसीज आती हैं, मान लीजिए के वी आप CTET, आप मतलब कोई भी मतलब ये समझना कि आप कोई भी स्टूडेंट है एस सी एस टी या फिर ओ बी सी, ठीक है, और आपके 60% मार्क्स नहीं हैं, लेकिन के वी एस, के वी एस ने अपनी वैकेंसीज निकाली, ठीक है, और के वी एस ने कहा ठीक है मैं रिजर्वेशन दे रहा हूँ, और मैं रिजर्वेशन दे के जो 82, जिस बंदे के 82 मार्क्स हैं, एस सी है, एस टी है या फिर ओ बी सी है, है ना, मैं रिजर्वेशन दे के ये पॉलिसी वो अपने नोटिफिकेशन में के वी एस कहता है कि मैं अपने नोटिफिकेशन में ऐसी पॉलिसी देता हूँ कि अगर आपके 82 मार्क्स हैं और आप कैटेगरी से हैं तो आप मेरी वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बात कह रहा है कि अगर अकॉर्डिंग टू मतलब कोई भी वैकेंसी आई और अपने नोटिफिकेशन में वो आपको रिजर्वेशन देता है तब आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं, कौन, रिजर्वेशन वाले कैंडिडेट, तब आपको वहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाएगा। यानी कि CTET अपनी तरफ से कोई रिजर्वेशन नहीं देता है, सिर्फ रिजर्वेशन आपको मिलेगा जब वैकेंसीज निकलेंगी, है ना। तो इसलिए 82 वाले कैंडिडेट मतलब जो कैंडिडेट हैं वो पास मान ले जाते हैं, क्योंकि जो के वी एस है, डी ट्रिपल एस बी है, है ना, ये और एन वी एस है, ये रिजर्वेशन दे देते हैं। तो तब क्या हो जाता है, तब 82 वाला कैंडिडेट जो S C S T O B C है वो भी वहाँ पर पास हो जाता है और वो भी वहाँ पर अप्लाई कर लेता है, है ना। तो इसलिए 82 वाला भी वहाँ पर रिजर्वेशन वाले को पास मान लेते हैं CTET में भी। लेकिन CTET अपनी तरफ से ऐसा कुछ नहीं कहता, वो सिर्फ ये कहता है कि आपके 60% मार्क्स आपके होने चाहिए, है ना। आई होप आपका ये चीज़ भी आपकी क्लियर हुई हो, ठीक है। तो इसलिए 82 वाले को पास मान लेते हैं, क्योंकि जब वैकेंसीज आती हैं तो उसमें नोटिफिकेशन में लिखा रहता है कि हाँ ठीक है कोई बात नहीं, रिजर्वेशन दे रहे हैं, तो और वहाँ पर 82 वाला फिर एलिजिबल हो जाता है जो S C S T O B C होते हैं, ठीक है। लेकिन 60% आपको अपना टारगेट 60% है अपना मान के चलेगा, यानी कि 90 नंबर आपको किसी भी हालत में आपको लाने हैं, भले ही आप रिजर्वेशन में हो, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। अब आगे बात करते हैं आपकी एप्लीकेबिलिटी, है ना। The CTET shall be applied the school of the central government. तो आप कहाँ का अप्लाई कर सकते हैं अगर आप CTET क्वालिफाई कर जाते हैं। देखो CTET से नौकरी तो नहीं लगती है, CTET अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो फिर वैकेंसीज निकलेगी, कहाँ पर निकलेगी, केंद्रीय विद्यालय में यानी कि के वी एस में, नवोदय विद्यालय में निकलती है ना, ये आपका सेंट्रल तिब्बतन स्कूल यहाँ पर निकलती है। और आपके जितने भी केंद्र शासित प्रदेश के जितने भी स्कूल हैं जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आते हैं, ठीक है, डी ट्रिपल एस बी है ना, यहाँ पर वैकेंसीज निकलती हैं। और जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर यानी कि और जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं उसमें वैकेंसीज निकलती हैं और आप CTET क्वालिफाई हैं तो आप वहाँ पर उन वैकेंसीज में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, टीचर्स के लिए। तो ये सब बता रहा है कि आप कहाँ पर एप्लीकेबल बैठते हैं, कहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं आपके validity period of CTET certificate, यानी कि CTET का जब आप क्वालिफाई कर लेंगे तो आपका एक सर्टिफिकेट इशू होगा जो कि CTET की तरफ से होगा, सीबीएसई की तरफ से होगा। उसकी वैलिडिटी क्या होगी? उसकी वैलिडिटी होगी लाइफ टाइम, यानी कि आजीवन आपका वो सर्टिफिकेट आपका चलेगा। यानी कि आप एक बार CTET को क्वालिफाई कर लेंगे, नब्बे प्लस मार्क्स अगर आप ले आते हैं तो फिर आप जहाँ भी टीचर्स की वैकेंसीज निकलती हैं वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं उसके बेसिस पर, ठीक है। तो जो आपका सर्टिफिकेट आएगा उसके थ्रू आप कहीं भी टीचर की वैकेंसी जहाँ पर निकलती है उसको अप्लाई कर सकते हैं। अब एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूँ, ये चीज़ कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान रखना, जब CTET का फॉर्म आएगा, ठीक है, क्योंकि वो सर्टिफिकेट से लेके प्रॉब्लम है। देखो बच्चे, जब मैंने, क्योंकि इस साल जब CTET का सर्टिफिकेट आया तो बहुत बच्चे, मैंने भी डाउनलोड किया, सबने डाउनलोड किया, लेकिन कुछ बच्चों का सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं हो रहा था। क्यों, उन्होंने क्या प्रॉब्लम करी वही मैं आपको समझाने वाला हूँ। जब फॉर्म आएगा एक चीज़ ध्यान रखना, आधार कार्ड, ठीक है, जो आपका आधार कार्ड है, ठीक है, उससे जो फ़ोन नंबर लिंक होगा, ठीक है, जो आपका आधार कार्ड है उस आधार कार्ड से जो आपका फ़ोन नंबर लिंक होगा उस फ़ोन नंबर को ही आपको फॉर्म में डालना है। ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना बिल्कुल, क्योंकि फिर आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं होगा। क्योंकि कुछ बच्चे ऐसा करते हैं, वो वाला फ़ोन नंबर डाल देते हैं जो आपका आधार कार्ड में लिंक नहीं होता है, ठीक है। तो वो वही फ़ोन नंबर डालना जो आपके आधार कार्ड में लिंक हो। और एक चीज़ और, जो आधार कार्ड में आपकी एप्ली मतलब स्पेलिंग हो नेम की, ये चीज़ ध्यान रखना, आधार कार्ड की आधार कार्ड में जो स्पेलिंग है आपके नेम की, है ना, आधार कार्ड में जो स्पेलिंग है आपके नेम की बिल्कुल सेम होनी चाहिए वही आपके फॉर्म में, ठीक है, आपके CTET के फॉर्म में और आधार कार्ड वाली जो ऐप आपके नेम की स्पेलिंग है वो बिल्कुल सेम होनी चाहिए, नहीं तो आपका सर्टिफिकेट आगे चल के डाउनलोड नहीं होगा डिजी लॉकर से। इस चीज़ को ध्यान रखना, स्पेलिंग आपकी आधार कार्ड वाली और आपके फॉर्म वाली बिल्कुल सेम होनी चाहिए, यानी कि टेंथ के सर्टिफिकेट वाली और आधार कार्ड वाली स्पेलिंग आपकी बिल्कुल सेम होनी चाहिए। और फ़ोन नंबर है ना, फ़ोन नंबर आपका जो आधार कार्ड से लिंक हो वही आपको डालना है, ये चीज़ का ध्यान रखना, तभी आपका सर्टिफिकेट आगे जाके डाउनलोड होगा, वरना आपको दिक्कत होगी सर्टिफिकेट डाउनलोड होने में, ठीक है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, यही आपकी डिटेल थी, और बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे कि CTET से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपकी बिल्कुल भी मिस ना हो, वो आपका नोटिफिकेशन आपके पास आ सके, ठीक है। क्लास वन अगर आपने हमारी CTET की नहीं देखी है तो उसको जाके देख लीजिएगा, देख लीजिएगा, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स उसका रहा है। क्लास टू जो आपकी होगी वो कल आपकी दो बजे आपकी रहने वाली है। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और अपने घर वालों का ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। नमस्ते, tata, thank you, bye bye, धन्यवाद।